जय तुलसी माता की। श्री महालक्ष्मी नमः। स्वागत है आप सभी का मेरे Vastu Gyan Ganga YouTube channel पर। दोस्तों, आज मैं आपको एकादशी का उपाय बता रहा हूँ। शेयर मार्केट में आप इन्वेस्ट करते हैं, business आपका चल रहा है, लेकिन उतना प्रॉफिट आपको नहीं हो पाता, चाहे आप शेयर मार्केट में पैसा लगाते हैं या business में पैसा लगा लगा के थक चुके हैं, जॉब करते हैं, प्रमोशन नहीं मिल पाता। तो दोस्तों, आपके लिए यह उपाय बहुत ही ज़्यादा प्रभावशाली रहेगा। आपको ये उपाय जरूर करना चाहिए। आप सभी जानते हैं कि एकादशी का दिन सबसे बड़ा दिन होता है। एकादशी के दिन भगवान विष्णु की विशेष रूप से आराधना की जाती है। एकादशी का दिन भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की पूजा का दिन होता है। जो व्यक्ति एकादशी का व्रत रखते हैं और माता की पूजा करते हैं, भगवान विष्णु का पूजन करते हैं, लड्डू गोपाल जी की पूजा करते हैं और भगवान के सामने दीपक जला के मंत्रों का जाप करते हैं, उनके घर में कभी किसी भी प्रकार की कोई परेशानी नहीं आती। लेकिन साथ में अगर आप तुलसी माता का पूजन भी करते हैं तो आप इन्वेस्टिंग में आपको बहुत ज़्यादा लाभ मिलेगा, क्योंकि भगवान विष्णु किसी चीज़ से उतने प्रसन्न नहीं होते जितने तुलसी पत्र से होते हैं। और साथ ही जब भगवान विष्णु प्रसन्न हो तो माता लक्ष्मी तो अपने आप प्रसन्न हो जाती हैं। तो आपको ये उपाय करने हैं। आज मैं आपको कुछ उपाय बताने वाला हूँ, ध्यान से आपको सुनना है। भगवान को स्नान कराने के बाद में पांच तुलसी के पत्ते हाथ में लेने, आप स्क्रीन पर देख रहे हैं इस प्रकार से, और भगवान के सामने प्रार्थना करने के प्रभु मैं शेयर मार्केट में इन्वेस्ट कर रहा हूँ या business मेरा नहीं चल रहा है, जॉब में प्रमोशन नहीं मिल पा रहा है, प्रभु आप मेरी रक्षा करें, मेरी मनोकामना पूरी करें। ऐसा कह करके वह तुलसी पत्र भगवान के सामने चढ़ा देना है। फिर वो दीपक जलाना है और दीपक में एक कपूर की टिक्की और दो लौंग डाल देनी है। वहीं पर बैठ करके ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः मंत्र का जाप करना है और साथ ही वहीं पर बैठ करके श्री महालक्ष्मी नमः मंत्र का आपको जाप करना है। ये उपाय करते समय आपको दीपक जरूर जलाना है और दीपक में कपूर और लौंग जरूर डालना है। साथ ही माता लक्ष्मी जी के सामने, भगवान कृष्ण के सामने तुलसी पत्र चढ़ा दिए और माता लक्ष्मी जी के सामने आपको पांच पीली कौड़ी चढ़ा देनी है, हल्दी का टीका लगा करके। अब आपको क्या करना है, एक पीली कौड़ी लेनी है, एक धागा लेना है, मोली का धागा जो हम हाथ में बांधते हैं वह धागा आपको ले लेना है। अब आपको जाना है तुलसी माता के सामने। तुलसी माता को पहले जल देंगे, जल समर्पित करेंगे। उसके बाद में एक रुपये का सिक्का और पीली कौड़ी तुलसी जी के गमले में रख देंगे। लेकिन इस दिन तुलसी पत्र नहीं तोड़ना है और तुलसी जी को स्पर्श भी नहीं करना है, इस बात का विशेष रूप से आपको ध्यान रखना है। तुलसी जी के सामने दोनों चीज़ें चढ़ा देंगे। उसके बाद में एक चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है, चावल का प्रयोग बिल्कुल नहीं करना है पूजा में। चावल ना खाने में, ना ही पूजा में, किसी भी देवी देवता की पूजा में एकादशी के दिन चावल का प्रयोग आपको नहीं करना है। आपको एक रुपये का सिक्का, पीली कौड़ी तुलसी जी के गमले में चढ़ा देनी है। एक मोली का धागा लेना है, वो तुलसी जी के ऊपर रख देना है आपको, दूर से ही स्पर्श नहीं करना तुलसी जी को। वहाँ पर एक दीपक जलाना है, दीपक में दो लौंग डाल देनी है और तुलसी माता की ग्यारह परिक्रमा आपको देनी है। तुलसी माता की ग्यारह परिक्रमा आपको देनी है। दोस्तों, ये उपाय बहुत ही ज़्यादा प्रभावशाली और चमत्कारी है। जो व्यक्ति ये उपाय करते हैं उनकी मनोकामना अवश्य पूरी हो जाती है। तो साधारण सा ये उपाय है, आपको ज़रूर करना है। फिर दूसरे दिन वह एक रुपये का सिक्का और पीली कौड़ी आपको उठा लेनी है। आप अपने साथ उसे रखना, चाहे तिजोरी में रख देना, चाहे आप शेयर मार्केट में पैसा लगाते हैं, इन्वेस्ट करते हैं स्टॉक मार्केट में, चाहे आप business करते हैं, जॉब करते हैं, आपको सफलता मिलेगी ही मिलेगी। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।